सीधे आज का वो पहला सवाल। सी वोटर के सर्वे में हमने सबसे पहले समझने की कोशिश की है कि आखिरकार उत्तर प्रदेश में कौन सा मुद्दा प्रभावी, और ये क्योंकि डेली का ट्रैकर है तो ऐसे में 6 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर के बीच ये जो मुद्दे हम आपको दिखाने जा रहे हैं, 10 दिन के भीतर यूपी चुनाव के मुद्दों पर जो लोगों की राय सामने निकल कर आ रही है कितनी बदली है, साथ के साथ वो भी आपको दिखा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ध्रुवीकरण का मुद्दा 6 दिसंबर को 16 फीसदी लोग इसको प्रभावी बता रहे थे और आज इसमें इजाफा एक फीसदी का हुआ है। सत्रह फीसदी लोग मान रहे हैं कि ध्रुवीकरण का मुद्दा प्रभावी रहने वाला है। वहीं किसान आंदोलन, इसे प्रभावी बताने वाले लोगों की संख्या सबसे ज्यादा जरूर है, लेकिन 6 दिसंबर के मुकाबले अब इसमें तीन फीसदी की कमी हुई है। 6 दिसंबर को किसान आंदोलन प्रभावी कहने वालों की संख्या 28 फीसदी थी, जो आज की तारीख में घटकर 25 फीसदी रह गई है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि कोरोना का मुद्दा 6 दिसंबर को 15 फीसदी लोग कह रहे थे चुनाव में प्रभावी रहेगा, और अब जिस तरीके से ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ रहा है तो ऐसे में आज की तारीख में एक फीसदी इजाफा उन लोगों में भी जो मान रहे हैं कि कोरोना इन चुनाव में बड़ा मुद्दा रहने वाला है। और साथ ही साथ कानून व्यवस्था का मुद्दा भी एक फीसदी उसमें भी बढ़ोतरी हुई है, जो लोग मान रहे हैं कि इस बार यूपी चुनाव में यह मुद्दा प्रभावी रहने वाला है। तो कुल मिलाकर ये बड़े मुद्दे हैं जो सामने निकल कर आए। इसके अलावा सरकार का काम 11 फीसदी, इस पे किसी तरीके का कोई बदलाव नहीं, 6 दिसंबर को भी और आज की तारीख में भी 11 फीसदी लोग ही इसको प्रभावी मानते हैं चुनाव में। और Pm Modi की छवि, क्योंकि बार बार डबल इंजन का जिक्र होता है, ऐसे में सात फीसदी छह दिसंबर को भी थे और आज 16 दिसंबर को भी सात फीसदी, माफ कीजिएगा, लोग ही हैं जो इस मुद्दे को प्रभावी मान रहे हैं। और साथ ही अन्य मुद्दों को गिनाते हुए दस फीसदी लोग, उनकी संख्या में भी किसी तरीके का कोई बदलाव नहीं है। लेकिन महत्वपूर्ण सबसे ज्यादा किसान आंदोलन हो जाता है, महत्वपूर्ण सबसे ज्यादा ध्रुवीकरण हो जाता है और महत्वपूर्ण सबसे ज्यादा कानून व्यवस्था भी हो जाता है। सीधे आपको लेकर चलेंगे सबसे पहले लखनऊ, हमारे सहयोगी संजय त्रिपाठी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। संजय, कानून व्यवस्था 6 दिसंबर के मुकाबले आज की तारीख में एक फीसदी लोग बढ़ गए जो मान रहे हैं कानून व्यवस्था महत्वपूर्ण मुद्दा रहने वाला है, और कानून व्यवस्था को लेकर ही तो योगी सरकार अपनी पीठ थपथपाती रही है। तो ऐसे में महत्वपूर्ण यह हो जाता है कि जब कानून व्यवस्था की बात होगी तो फिर हाथरस, लखीमपुर या फिर पलायन रोकना और कैराना, कौन सा मुद्दा प्रभावी होगा?
बिल्कुल रोमाना
अगर कानून व्यवस्था प्रभावी होता है तो सरकार को फायदा या सरकार को नुकसान?
बिल्कुल रोमाना 2017 का चुनाव आपको याद होगा जब भारतीय जनता पार्टी ने कानून व्यवस्था को ही मुद्दा बनाया था और जगह जगह पर होने वाली घटनाओं को को लेकर राजनीति शुरू हुई थी और कहा गया था कि कानून व्यवस्था प्रदेश की खराब है और इसके लिए बदलाव चाहिए। अब मैं बात करूंगा समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता अनुराग भदौरिया इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। अनुराग भाई, क्या लगता है दो के चुनाव में कानून व्यवस्था कितना बड़ा विषय होगा?
देखिए, <clears throat> उत्तर प्रदेश के अंदर में जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, कानून व्यवस्था नाम की चीज़ है कहाँ? यहाँ कभी पुलिस वाले गुंडों को मार देते, कभी गुंडा पुलिस को मार देती, कभी जनता पुलिस को, कभी पुलिस जनता को। क्या निर्दोष जनता को नहीं मारा गया? विवेक तिवारी को इसी लखनऊ में गोली से उड़ा दिया गया था। इसी गोरखपुर के अंदर में मनीष गुप्ता को पीट पीट के हत्या कर दी थी पुलिस वालों ने। और किस तरह का हालत यहाँ पे टेनी की है, टेनी को क्या कर रहे हैं? मतलब जिसका नाम आ गया एसआईटी में, जिसके बेटे पे रौंदने का आरोप है, किसान को रौंदने वाले को ये तो अपराधियों को देश का गृह राज्य मंत्री बना देते हैं। आपराधिक आलम यह है कि मुख्यमंत्री जिनके ऊपर आपराधिक मुकदमे, वो प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, और जो डिप्टी सीएम है उस पर आपराधिक मुकदमे, अपने ऊपर से आपराधिक मुकदमे हटा रहे हैं। नंदगोपाल नंदी जिसके ऊपर आपराधिक मुकदमे, वो मंत्री बना बैठा हुआ है। 114 विधायक ऐसे हैं जिस पे संगीन मुकदमे हैं, वो सब यहाँ पे खुलेआम, उनके यहाँ कोई कुछ नहीं हो रहा है, उनको बचाने की कोशिश करते हैं। सोचो आप, उनको छोड़ो, डीजी लॉ एंड ऑर्डर जो कह रहे थे हाथरस की बेटी को रात के अंधेरे में बिना माँ बाप के परमिशन के पेट्रोल डाल के उसका अंतिम संस्कार कर दिया, आज तक नहीं हटे। सोचो आप, ये आलम है। ये सरकार सिर्फ बातें करती है। जनता किसानों के लिए क्या किया इन्होंने? महिलाओं को यहाँ चीरन हुआ सरेआम, क्या कार्रवाई हुई? यहाँ पे क्या किसानों को रौंदा हुआ, कौन सी कार्रवाई हुई? 700 किसानों की मौत होगी, उनको मुआवजा देने की बात नहीं कर रहे हैं। समाजवादी ने कहा समाजवादी सरकार आएगी तो हम 25 लाख रुपए से परिवार की मदद करेंगे। वो परिवार बच्चा, बच्चे अनाथ हो गए, माता पिता जब हमारी माँ बहनें विधवा होंगी, उनके बारे में सरकार को चिंता नहीं।
बड़ा बड़ा विषय है हाथरस कांड, लखीमपुर कांड। फैजान भाई बहुजन समाज पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ मौजूद हैं। क्या लगता है कितना बड़ा मुद्दा होगा 2022 के चुनाव के लिए?
देखिए, 2022 के चुनाव में उत्तर प्रदेश की जनता ने तो बिल्कुल मन बना लिया है कि भारतीय जनता पार्टी को वो हटाकर मानेंगे। और आप देख रहे हैं आजकल टीवी डिबेट्स पे कानून व्यवस्था देख रहे हैं आप, तो ये साफ तौर से दिख रहा है जब उत्तर प्रदेश की जनता ने इन्हें नकारा तब इन्होंने दोबारा से लिया भगवान का सहारा। तो ये वहाँ पे चार धाम घूम रहे हैं और टेनी साहब इनके लगातार कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। तो माफिया गिर्दी जिस तरह से बढ़ी है और भारतीय जनता पार्टी का अगर हम ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो उस ट्रैक रिकॉर्ड में हम देखेंगे कि जितने भी इनके संवैधानिक पद पे लोग हैं उन सब पे मुकदमे दर्ज हैं पहले से। और अब तो सीनाजोरी का ये आलम हो गया कि खुलेआम पत्रकार को गाली गलौज देते हुए, धमकाते हुए भी, और एसआईटी के रिपोर्ट में साफ तौर से आ गया है 120 बी के मुजरिम है ऑलरेडी टेनी साहब, इसके बावजूद उनका कारनामा देख लीजिए। तो अगर तत्काल प्रभाव से बहुजन समाज पार्टी की ये मांग है कि उन्हें पद से बर्खास्त नहीं किया गया, उन्हें जेल नहीं भेजा गया, तो हमें डर है कि कहीं दूसरा लखीमपुर खीरी टेनी सब ना कर बैठे जो उनके बेटे ने करके दिखाया था।
टेनी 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 साहब की बर्खास्तगी की मांग कर रहे हैं। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नेता सुधाकर त्रिपाठी भी इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। सुधाकर जी, क्या लगता है अजय मिश्रा टेनी का जो कांड है वो 2022 के चुनाव में Bjp को नुकसान नहीं पहुंचाने जा रहा है?
नहीं नहीं, निश्चित रूप से Bjp के लिए बहुत नुकसानदेह है, पर संदेह ये है कि प्रधानमंत्री जी उसको हटाएंगे या नहीं हटाएंगे। इसके पहले भी उनकी एक सांसद महोदया ने मध्य प्रदेश में जो है, उन्होंने साध्वी है, उन्होंने भी तमाम ऊट ऊटपटांग भाषण दिए, ऊटपटांग काम किए, लेकिन उनको हटाया नहीं गया, निकाला नहीं गया। तो टेनी मिश्रा के बारे में भी ये कहा जा सकता है कि जिस दिन से घटना हुई उस दिन से सारे चैनल, सारे जितने भी विपक्षी पार्टियाँ हैं, सब कह रही हैं कि टेनी मिश्रा का लड़का दोषी है, लेकिन लगातार सरकार, भारत सरकार, प्रदेश सरकार टेनी मिश्रा और उनके लड़के को बचाने का प्रयास करती रही। अब जब एसआईटी ने घोषित कर दिया है कि जांच में आ गया है, इसके बाद भी आज तक नहीं हटाया गया, तो मुझे तो लग रहा है कि भारत सरकार पे, उसकी मंशा पे संदेह है। और मैं तो ये कह रहा हूँ, टेनी मिश्रा को जो टेनी मिश्रा के लड़के ने किया है, टेनी मिश्रा को जो अब तक बचाया है, इस पे टेनी मिश्रा का नहीं होना तो चाहिए प्रधानमंत्री का इस्तीफा।
टेनी मिश्रा को अगर हटा दिया था मंत्रिमंडल से तो क्या लगता है कि 2022 में गेन करेंगे तो छवि सुधरेगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में अगर आपको मंत्री बनना है तो आपका अपराधी रिकॉर्ड होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको यहाँ पे पद्म श्री अवार्ड लेना है तो आपको राष्ट्र को गाली देनी पड़ेगी। जो राष्ट्र को जिन्होंने आज़ादी कराई थी उनको भिखारी बोलना पड़ेगा तो आपको पद्मश्री का अवार्ड मिल जाएगा। अगर आपको महात्मा गांधी को हत्यारे को अगर राष्ट्रभक्त बोलना है तो आपको संसद की टिकट मिल जाएगी, आप सांसद बन जाएंगे। ये भारतीय जनता पार्टी का चरित्र और चेहरा है। जो गांधी जी को गाली देते हैं उसको सांसद बनाते हैं। जो यहाँ राष्ट्र में जिन्होंने आज़ादी दिलाई, आज़ादी दिलाने वाले जो लोग शहीद हो गए, चाहे भगत सिंह हो, चाहे राजगुरु हो, चाहे सुखदेव हो, उनको गाली देने वाले को कि भीख में हमें आज़ादी मिली, उनको पद्मश्री मिलता है। और जो किसानों को रौंद देते हैं, रौंदने वाले को गृह राज्य मंत्री बना दिया जाता है। और जिन पे आपराधिक मुकदमे होंगे उनको मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा, जिन पे और ज़्यादा आपराधिक मुकदमे होंगे तो और बड़ा पद मिल जाएगा।
जी।
यहाँ पे मंत्री, मुख्यमंत्री, यहाँ पे गृह मंत्री और यहाँ पे अवार्ड अपराधियों को मिलते हैं, जिन पे अपराधी हो या राष्ट्र को कुछ बदनाम करने की या राष्ट्र को अपमानित करने की बात करता हो।
जी।
तो ये रोमाना आपके सामने है, जो राय है समाजवादी पार्टी के लोग हैं, बसपा के लोग हैं, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के लोग हैं कि बड़ा विषय है कानून व्यवस्था और लगातार उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था बिगड़ रही है, ऐसा आरोप लगा रहे हैं।
जी।
जी रोमाना।
बिल्कुल, और ये तमाम जो आवाजें हैं वो विपक्ष की आवाजें हैं, ऐसे में सत्ता पक्ष की आवाज जानना भी जरूरी हो जाता है। रविकांत के पास आपको लेकर चलेंगे, जिनके साथ इस वक्त Bjp की तरफ से बोलने वाले नेता भी मौजूद हैं, और जरा रविकांत से जानते हैं कि कानून व्यवस्था का मुद्दा अगर प्रदेश में बढ़ेगा तो योगी सरकार के लिए रास्ता आसान होगा या मुश्किल बढ़ेगी? रविकांत।
रोमाना देखिए, गाजियाबाद में मैं खड़ा हूं और यहां पर क्राइम पर जनता से सवाल करना, नेताओं से सवाल करना सबसे ज्यादा मुफीद है। यहां पर हमारे साथ अभिषेक गर्ग हैं समाजवादी पार्टी से, उनसे शुरू करते हैं। क्या लगता है आपको लॉ एंड ऑर्डर मुद्दा है?
देखिए, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी है, लेकिन आज यह आर्थिक राजधानी के साथ साथ क्राइम की राजधानी भी बन चुका है और चेन स्नेचिंग बहुत बड़े पैमाने पर गाजियाबाद के अंदर हो रही है, छिनैती बहुत बड़े पैमाने पर हो रही है, लूट की घटनाएं हो रही हैं।
बताइए।
गाजियाबाद जो है उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण जिला है और देश की राजधानी से लगा हुआ जिला है और भारतीय जनता पार्टी की सच्चाई यही दिखती है कि यूपी बत्तीस साल यूपी बेहाल और भारतीय जनता पार्टी या।
जाकिर सैफी थे, आप बताइए चेतन जी।
देखिए, राजधानी से लगा हुआ जिला है और बड़े दुर्भाग्य की बात है, जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में आई है, ये जिला क्राइम कैपिटल बन चुका है। ना यहाँ व्यापारी सुरक्षित हैं, ना महिलाएं सुरक्षित हैं। यहाँ रोज आए दिन व्यापारियों के अपहरण होते हैं।
अजय शर्मा है Bjp से हमारे साथ, उनसे भी पूछ लेते हैं। लॉ एंड ऑर्डर, ऑर्डर की बात हो रही है, अ, जो गृह राज्य मंत्री टेनी हैं वो Bjp के लिए कितने जरूरी हैं?
देखिए, जो उनके बेटे का जो विषय था वो कोर्ट में है, कोर्ट उस पर निर्णय करेगा और हमारे बड़े पदाधिकारी वो केंद्रीय मंत्री हैं, वो उस पर निर्णय लेंगे। इसमें मुझे कोई अधिकार नहीं है कहने का कि मैं केंद्रीय मंत्री के बारे में निर्णय लूँ।
आपको पर्सनली कुछ लगता है?
मुझे लगता है कि उसके बेटे ने अगर गलती की उसको सजा मिलनी चाहिए।
खुद अजय टेनी ने कल पत्रकारों के साथ दुर्व्यवहार किया है, उस पर आप लोगों को कुछ कहना?
मुझे कहना है पत्रकारों से दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए और जो दोषी है उसे सजा देनी चाहिए। अगर किसी बेटे ने कोई आ, काम किया है या कोई गलती की है तो बाप को सजा थोड़ी मिलेगी। बेटे ने गलती की, बेटे पे बात करिए, पिताजी पे क्यों
उन्होंने धमकी दी थी इसलिए विपक्ष कह रहा
किसको धमकी दी थी?
है। घटना से पहले उन्होंने धमकी भरे बातें कही थी।
उन्होंने धमकी कोई नहीं दी, उन्होंने ये कहा था कि ये जो लोग हैं, किसान हैं, ये पूरे देश के किसान नहीं हैं, कुछ लोग इकट्ठे हो गए हैं और वो अपनी डिमांड कर रहे हैं, वो अपनी मांग कर रहे हैं। उन्होंने धमकी कोई नहीं दी, उन्होंने कहा अगर बात करनी सामने आके बात करिए, उसको धमकी नहीं मान सकते आप। और जो घटना हुई उस कांड में उनके बेटे की संलिप्तता दिख रही है, तो बेटे पे कोई ना कोई आरोप तय होगा, बड़े लोग तय करेंगे बेटे का क्या करना है। लेकिन बेटे ने कोई अगर जुर्म किया है तो कोई कोर्ट ये तो नहीं कहती बाप को सजा होगी।
लोकदल से अजय प्रमुख भी हैं, आप क्या कहेंगे इस मुद्दे?
इस मुद्दे पे मेरा तो ये कहना, मेरी यही समझ में नहीं आता है। पार्टी वाले कह रहे हैं कि बाहर के किसान हैं, कौन से देश के किसान हैं, कभी आतंकवादी कभी खालिस्तानी, और उनकी सारी बात भी मान रहे हैं। फिर इनका ये चाहते क्या है भाजपा वाले, ये समझ नहीं आ रहा।
Bjp ने जो पक्ष रखा उससे आप सहमत हैं?
बिल्कुल सहमत नहीं है, सरकार की हठधर्मिता दिखाती है। ऐसे गृह राज्य मंत्री को तुरंत जो है बर्खास्त कर देना चाहिए। और यह सरकार ऐसा लगता है कि जनता की सरकार नहीं है, ये ये सरकार अपनी हठधर्मिता पर है और गृह राज्य मंत्री का जिस तरह से पक्ष दिया गया है यह बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण पहलू है।
चुनाव में इसका फायदा मिलेगा Bjp?
चुनाव में निश्चित तौर पर Bjp को बहुत बड़ा इसका नुकसान होने जा रहा है और जनता ये सब कुछ नोटिस कर रही है और जनता निश्चित तौर पर Bjp.
चुनावी नजरिए से इस घटनाक्रम को कैसे लेते हैं आप?
सर, चुनावी नजरिए में तो नुकसान होगा ही होगा, लेकिन इसके साथ साथ ये भारतीय जनता पार्टी को, सर भारतीय जनता पार्टी को गृह राज्य मंत्री है, महत्वपूर्ण पद पर जिम्मेदारी से रहते हैं, लेकिन वो महत्वपूर्ण पद पर होते हुए देश की बड़ा महत्वपूर्ण पद है और वो जेल में एक अपराधी से मिलने जाते।
किससे नुकसान होगा? चुनावी नजरिए से Bjp कुछ सोच रही होगी तभी उन्हें इस्तीफा नहीं देना पड़ रहा है।
देखिए, जैसे भी भाजपा के मित्र कह रहे थे कि उनके बेटे की गलती है, बाप के संस्कार बेटे में आए हैं। आप बाप का एक बार गृह राज्य मंत्री जी का इतिहास जान लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि ये बेटे की गलती है या बाप का इतिहास ही खराब है। सत्ता के नशे में
क्या लगता है Bjp क्यों उनको बचा रही है जबकि चुनाव है, चुनाव से कुछ ना कुछ लेना देना होगा इसका?
देखिए, Bjp तो उन्हें बचाएगी अंतिम समय तक, क्योंकि ना तो इन्हें किसानों की परवाह है, ना इस इन्हें नौजवानों की परवाह है। जो मंत्री का बेटा सरे राह किसानों पे जो है गाड़ियां चढ़ा देता है, पूरा सरकार, पूरा प्रशासन।
सीधे चुनावी नजरिए से हम जानना चाहते हैं कि Bjp के लिए चुनाव के को देखते हुए कितना जरूरी है टेनी?
रविकांत जी, जो विषय था उससे भटक गए मुझे लगता है आप। आज विषय था कि सर्वे हो रहा है और वेस्टर्न यूपी में नहीं, मुझे मुझे यहाँ कह के बुलाया गया कि वेस्टर्न यूपी में भारतीय जनता पार्टी को कितनी सीट मिलेंगी, आपका सर्वे आ रहा है, उस पर हमें बोलना है।
क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की बात हो रही है और सर्वे भी उससे जुड़ा होता है।
पर मुझे लगता है सारा विषय टेनी जी पे आ गया, उस पर बहुत डिबेट हो चुकी है लगातार पिछले कई
मतलब आपको इस पर बोलने से एतराज है इस मुद्दा है।
ऐतराज ऐतराज नहीं, मैं फिर वही कह रहा हूँ कि जो गलती बेटे ने की उसकी सजा आपको क्यों दिलवाना चाहते हैं आप? ये कोर्ट का विषय कोर्ट में आना था ना, मीडिया ट्रायल क्यों कर रहे हैं आप?
बिल्कुल रविकांत,
लगातार मैं मीडिया को
बिल्कुल रविकांत, जो
जी
देख रहा हूँ पिछले कई
दिक्कत है, जो
जी रोमाना।
से मीडिया ट्रायल कर रहे हैं आप लोग, उनको मुंह में माइक दे दे रहे हैं, आप उनसे कह दे रहे हैं कि टेनी जी कुछ बोलिए, टेनी जी कुछ बोलिए,
दिक्कत है वो समझी जा सकती है। Bjp के नेताओं से दरअसल जवाब देते बन नहीं पा रहा है, क्योंकि आप जस्टिफाई कर नहीं सकते हैं इस पूरे कृत को। और कहीं ना कहीं ऐसे में कानून व्यवस्था, जो सर्वे बता रहा है कि उत्तर प्रदेश चुनाव में कानून व्यवस्था एक बड़ा मुद्दा बनेगा, दस दिन के अंदर एक फीसदी की बढ़ोतरी हो गई है प्रभावी मुद्दों में कानून व्यवस्था के मुद्दे को। लेकिन महत्वपूर्ण यह भी हो जाता है कि किसान आंदोलन जो सबसे बड़ा मुद्दा उत्तर प्रदेश में अभी भी है, वो मंद पड़ता हुआ यहां से नजर आ रहा है। पिछले दस दिन में तीन फीसदी कमी, जो लोग कह रहे हैं कि किसान आंदोलन अहम मुद्दा रहेगा। तो ऐसे में अजय दुबे, अगर मंद पड़ेगा किसान आंदोलन का मुद्दा तो फिर मात किसे, किसकी जीत की संभावना बढ़ेगी?
देखिए, किसान का जो पूरा मुद्दा है, जिस तरीके से किसानों ने वापसी की पूरे उत्तर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में क्या असर है? बाराबंकी जो यो की अर्थव्यवस्था है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था का बेहद ज्यादा प्रभाव है, खेती के तमाम काम होते हैं, इस पूरे बेल्ट पर क्या आम आदमी सोचता है? आम आदमी से शुरू करते हैं, साहब आप बताइए, खेती खलिहानी का मुद्दा क्या लग रहा है? किसान
आवाज नहीं आ रही है अजय दुबे, आवाज नहीं आ रही है। मुझे लगता है कुछ कनेक्शन में प्रॉब्लम हो गई है। अजय दुबे का हम दोबारा रुख करेंगे क्योंकि महत्वपूर्ण हो जाता है इस किसान आंदोलन के मुद्दे पर भी जनता की राय जानना। इस बीच आपको अभिज्ञान प्रकाश के पास पहले लेकर चलते हैं और अभिज्ञान प्रकाश से ये जानते हैं कि अभी तक आपने जिस तरीके की ग्राउंड से राय लोगों की सुनी और जो सर्वे के आंकड़े सामने निकल कर आ रहे हैं, उसमें दिलचस्प वो ध्रुवीकरण का मुद्दा भी है अभिज्ञान, जिसमें एक फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। तो ध्रुवीकरण के मुद्दे में अगर धार बढ़ेगी तो फिर किसकी जीत की संभावना बढ़ाएगी और किसकी काट करेगी?
दो पॉइंट्स रोमाना, सबसे पहले लॉ एंड ऑर्डर पे बोलूंगा। कानून व्यवस्था ये बहुत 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 संवेदनशील मुद्दा हमेशा रहा है, उत्तर प्रदेश का इतिहास गवाह है। करप्शन और लॉ एंड ऑर्डर, इस पर वहां सरकारें गई हैं। तो आ, मैं सरकारें गिना सकता हूं कि जिन्होंने अपनी सत्ता खोई है। तो कानून व्यवस्था का मुद्दा, चूंकि Bjp इसको पिच बना रही है कि बहुत अच्छी कानून व्यवस्था है उत्तर प्रदेश में, इसलिए यह मुद्दा बहुत अहमियत रखता है। अब आपका सवाल ध्रुवीकरण का, पोलराइजेशन का, पोलराइजेशन की पॉलिटिक्स का भी बहुत लंबा इतिहास है सब तरफ से उत्तर प्रदेश में, इसलिए इस बार भी वो प्रयोग में है, इस बार भी उसके हर हथकंडे जो है वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अलग-अलग मौक़ों पे अलग-अलग तरीकों से वो भाषा बोली जाती है।
जिससे हर पार्टी चाहती है कि उसके हिस्से का ध्रुवीकरण का फायदा उसको मिले। अगर ये ध्रुवीकरण बढ़ेगा, अभी तो ये कहना बहुत मुश्किल है कि इसका फायदा सीधे तौर पर किसको मिलेगा, लेकिन ये तो बिल्कुल स्पष्ट है कि ये चुनाव जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, ये बाइपोलर हो रहा है बिटवीन भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच, और दोनों ही पार्टियों का अपना इतिहास है अपने तरीके से ध्रुवीकरण कराने का। तो इसीलिए इस ट्रैकर को मैं बहुत गौर से ऑब्जर्व करता रहूँगा। अभी तो उसका कोई कंक्लूजन देना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं फिर रिपीट कर रहा हूं रोमाना, लॉ एंड ऑर्डर, उस पर दिए गए बयान, टैनी जैसी घटनाएं, इनको हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत तेजी से उत्तर प्रदेश का इतिहास गवाह है, धारणा बदलती है, परसेप्शन बदलती है।
जी। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और देखिए कहीं ना कहीं वही लॉ एंड ऑर्डर जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, वही कानून व्यवस्था और उसी से जुड़ता हुआ लखीमपुर का पूरा मामला। और ऐसे में किसान आंदोलन जो 10 दिन पहले तक 28 फीसदी लोग मान रहे थे प्रभावी मुद्दा है, अब उसमें 3 फीसदी की कटौती के साथ 25 फीसदी लोग अभी भी मान रहे हैं। अभी भी उत्तर प्रदेश के चुनाव में सबसे ज्यादा प्रभावी मुद्दा अगर कोई बना हुआ है तो वो यही किसान आंदोलन बना हुआ है। और इसी को लेकर क्या है मन की बात यूपी के लोगों की, चलते हैं एक बार फिर से अभय दुबे, अजय दुबे के पास। अजय।
निश्चित ही हमने वो बात शुरू करी थी। साहब आप बताइए, किसानों का मुद्दा क्या रंग फीका पड़ रहा है, खेती खलियानी में क्या चर्चा हो रही है?
खेती कल्याणी में कोई चर्चा है, मोदी सरकार खिलाफ है, जिस तरह किसानों को अपमानित किया है, आतंकवादी, खालिस्तानी, पाकिस्तानी, जिस तरह बताया, वहाँ आपने टिकरी बॉर्डर पे देख लीजिए, किसानों के वहाँ जो परिवार हैं रो रहे हैं कि इन लोगों ने गरीबों मजलूमों को खाना खिलाया। इन
ये बात सर कई दिन से चर्चा, मुझे ये बताइए अब जबकि किसान वापस गए हैं, खेत खलिहान में ये विषय बदला है क्या चर्चा का, क्या कह रहे हैं लोग?
के पूरी तरीके से खेत किसान में चर्चा है, मोदी सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर योगी सरकार जा रही है। आपने देखा उत्तर प्रदेश के अंदर कई युवा नेता Akhilesh Yadav का जन सैलाब जौनपुर के अंदर।
ये बात कह रहे हैं भीड़ का, आप तो Bjp के समर्थक है साहब, आप बताइए मोबाइल में देख रहे हैं आप, क्या लग रहा है, ये बोल रहे हैं कि मुद्दा थोड़ा सा ढीला पड़ा है, खेतों में क्या चर्चा है, बाराबंकी का किसान से फीडबैक ले रहे हैं कि नहीं Bjp के लोग?
हाँ बिल्कुल फीडबैक क्यों नहीं लिया जा रहा है, लेकिन जो अब ये किसान को, अब किसान को लेके अब कोई राजनीति की जाए तो वो एक बात एक अलग हो जाती है, लेकिन आप किसान, आप किसानी स्तर से आप खेतों में जाके देखिए, गाँवों में देहातों में जाके किसानों से पूछिए।
अरे इनसे पूछिए, अगर काला था तो लाए क्यों थे और सफेद था तो वापस क्यों
अच्छा बोलिए बोलिए, कुछ बोले तो दा भाई, बोले बोले।
जी जी, तो वहाँ पे जाके किसानों से पूछिए कि क्या समस्या, क्या दिक्कत है। अगर यहाँ पे जो जमीनी स्तर पे जो दिक्कत आ रही वहाँ पे ये जैसे जानवर है वो
खाद क्यों नहीं उपलब्ध करा पा रहे हैं?
अच्छा आप बताइए, आप बोल रहे थे नेताजी सपा से है, सदरी का एकदम भड़काऊ कलर है आपका, ही बताइए विषय कुछ ठंडा हुआ है क्या किसानों का फीडबैक क्या है?
खाद क्यों नहीं?
बिल्कुल नहीं, किसानों को खाद नहीं मिल रही है, किसानों को पानी नहीं मिल रहा, नहरों में पानी आ नहीं रहा है। किसानों की इतनी समस्याएं हैं जिसका कोई जवाब नहीं। किसान गली गली गलियारे में ढूंढ रहा है Bjp के लोगों को कि ये आए तो इनसे हिसाब लिया जाए कि इन्होंने पंद्रह लाख देने को कहा था, इन्होंने लैपटॉप देने को कहा था।
आपको फीडबैक में क्या मिल रहा है, खेती कल्याणी में बात हो रहा है, आपको कैसे दे रहे?
किसान इनको सत्ता से बाहर करने के लिए बिल्कुल व्याकुल है।
ये वोट मांगने जाएँगे, इनको वोट नहीं मिलेगा, इनको जनता की चोट मिलेगी।
ये तो नेताजी बड़े तैश में कह रहे हैं आपको, ऐसा ही असर पड़ेगा किसानों का।
अब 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 आप वो किसान से पूछिए जाके जिसके घर पे छत नहीं थी, रहने के लिए घर नहीं था उसके, उसको प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उसको आवास मिला, उससे पूछिए जाके आप।
आप बताइए सर, Congress प्रासंगिक है कि नहीं? ये लोग विषय इन्हीं दो के बीच में गेम फ्रेंडली मैच है क्या सपा Bjp?
एक बात बताऊँ, किसान अगर इतनी ठंड गर्मी बरसात में अगर उसने धरना दिया है और सरकार को मजबूर होकर के किसान बिल को वापस लेना पड़ा है, तो ये कहीं ना कहीं, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार हो, बहुत अच्छी तरह समझ चुकी है किसान इस बार किसान उनको वोट नहीं करने वाले हैं। मुझे एक बात बताइए, गृह मंत्री का कार्य क्या होता है? कानून व्यवस्था को देश में लागू करना। और लखीमपुर में क्या हुआ? गृह मंत्री के बेटे ने खुलेआम किसानों को रौंद दिया है। किसान कभी माफ नहीं करेगा। और ये जो सरकार सत्ता में बैठी है, जो घमंड में है, उसको उखड़ना ही है। और 2022 में आप देखेंगे निर्णायक लड़ाई लड़ेगा किसान।
ठीक है, दोनों तरफ़ से बड़ा तैश है भाई, इधर सपा भी इधर Congress भी, बहुत तैश है, हो पाएगा कुछ?
और
क्या लग रहा है, बात हो रही है?
बिल्कुल बात हो रही है, बिल्कुल बात हो रही है। अभी बाढ़ पीड़ित बाढ़ आई थी हमारे यहाँ पे, वहाँ पे आप जाके किसानों से पूछिए कि आपको कौन सुविधा नहीं मिली है वहाँ पे। हर तरीके की सुविधा जो है उनको उपलब्ध कराई गई है।
सर किस क्षेत्र के ये बाढ़ की बात कर रहे हैं, बता दीजिए कौन सी सुविधा मिली वो बता दीजिए।
अच्छा, ये ये नेताओं के आरोप प्रत्यारोप है, विषयों से लेके भी बात करते, खेती खलियानी का हमने बात किया, बाराबंकी में क्या मुद्दा है?
जी
आप लोग जब बात कर रहे हैं तो क्या मुद्दा निकल रहा है?
बाराबंकी में बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार, गैस के बढ़ते हुए दाम, पेट्रोल डीजल के बढ़ते हुए दाम मुद्दा है। किसानों के, नौजवानों की जो समस्या है उसका मुद्दा है।
बिल्कुल मुद्दे कई हैं और ये सभी मुद्दे जनता के मन के बेहद करीब हैं।
लोगों को महंगाई से झेलना पड़ रहा है।
सी वोटर का आंकड़ा भी यही बता रहा है, ये वो तमाम मुद्दे जिन्हें लेकर जनता इस यूपी चुनाव में वोट के लिए निकलेगी।
ABP news आपको रखे आगे।